नमस्कार दोस्तों, हमारा जीवन कठिनाइयों और चुनौतियों से भरा हुआ है। हम सब चाहते हैं कि ये कठिनाइयाँ, ये चुनौतियाँ ज़रूर रहें, लेकिन इसके बावजूद भी हमें सफलता मिले। लेकिन सफलता इतनी आसानी से नहीं मिलती। सफलता के लिए लंबा संघर्ष करना पड़ता है और इसके बावजूद भी सफलता मिले या ना मिले यह तय नहीं होता। और अक्सर यही प्रश्न पूछा जाता है कि क्या कोई ऐसा फॉर्मूला है जिसके ज़रिए हम वो सब कुछ आकर्षित कर सकें जो हम चाहते हैं। और इस दौर में एक शब्द बहुत ज़्यादा चर्चा में आया, वो शब्द है लॉ ऑफ अट्रैक्शन। लोग कहते हैं कि क्या लॉ ऑफ अट्रैक्शन यानी आकर्षण के नियम से हम ज़िंदगी में वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जो हम चाहते हैं, जो हम पसंद करते हैं। लोग कई तरह से लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अमल में लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ज़्यादातर लोग अपनी मनचाही चीज़ पाने में नाकाम साबित हो जाते हैं। इसके पीछे वजह क्या है? एक व्यक्ति की सफलता या असफलता में कई कारक होते हैं जो या तो विघ्न पैदा करते हैं या समर्थन करते हैं। एक कारण है आपकी हेरिडिटी, आपका डीएनए, आपके संस्कार, आपके परिवार से, आपके खानदान से आपको शरीर के रूप में किस तरह के गुणसूत्र मिले हैं, ये आपकी सफलता में एक महत्वपूर्ण कारण अदा करते हैं। दूसरा है आपकी ऊर्जा का स्तर। वो ऊर्जा का स्तर वर्तमान से जुड़ा हुआ भी हो सकता है और आपके पास्ट से जुड़ा हुआ भी हो सकता है। आप अपने प्रारब्ध से किस तरह के कर्म संस्कार लेकर आए हैं, किस तरह की ऊर्जा के स्तर को लेकर पैदा हुए, ये भी आपके भाग्य में, आपकी किस्मत में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। आपके आसपास की परिस्थिति, आपके विचार, आपकी भावनाएं, ये सब मिलकर आपकी ओवरऑल वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी का स्तर बनाते हैं। और ओवरऑल वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी से ही तय होता है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपके लिए कितना काम करेगा।
आपके विचार, आपकी इच्छाएं किसी चीज़ को प्राप्त करने की है, लेकिन आपकी भावनाएं उसके विपरीत है। आपकी ऊर्जा उस चीज़ से मेल नहीं खा रही जो चीज़ आपको चाहिए। तो क्या आप अपने कर्म फलों को, अपने गुणसूत्रों को, अपने संस्कारों को, अपने विचारों को, अपनी भावनाओं को परिवर्तित कर सकते हैं? निश्चित तौर पर कर सकते हैं। और वो कैसे होगा? वो होगा योग से। योग के बारे में मैं कई बार बता चुका हूं कि योग सिर्फ एक शब्द नहीं है, योग एक विज्ञान है। योग का अर्थ है युज, युज यानी जोड़ना। उन तमाम तरीकों को अपने जीवन की शैली के साथ जोड़ना जो आपके जीवन को नकारात्मक कर्मों के प्रभावों से, नकारात्मक ऊर्जाओं के प्रभावों से, नकारात्मक संस्कारों के प्रभावों से मुक्त करे और सकारात्मकता, सकारात्मक ऊर्जा, सकारात्मक विचार, भाव सब कुछ आपके जीवन में पैदा करे। इसी से आपको सफलता मिलेगी। योग सिर्फ ध्यान करना नहीं है। योग के कई पहलू, हठ योग, राजयोग, सहज योग, ध्यान योग, मंत्र योग, लय योग, ये सारे तरीके, इन सब को यदि आप एक सूत्र में पिरोकर अपनी जिंदगी की डोर से बांध दें तो आपकी जिंदगी को सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। हठ योग को ही ले लीजिए। हठ का मतलब है जबरदस्ती, कुछ खास तरह की क्रियाओं से अपने शरीर को लचीला बनाना। याद रखिए, आपके शरीर से भाग्य का सीधा संबंध है। योग से हम अपने शरीर की मांसपेशियों को लचीला बनाते हैं, उन मांसपेशियों से नकारात्मकता को विसर्जित करते हैं। शुरुआत में हमें हठ का सहारा यानी जबरदस्ती का सहारा लेना पड़ता है। धीरे धीरे फिर योग हठ योग से बदलकर सहज योग में तब्दील हो जाता है। मंत्र योग से हम नकारात्मक विचारों को दूर कर सकते हैं। ध्यान के जरिए हम सकारात्मकता और परमात्मा की ऊर्जा को अपने अंदर आकर्षित कर सकते हैं। लय योग से ध्वनि के जरिए, नाद के जरिए हम उस परमात्मा से तारतम्य बैठा सकते हैं। योग को अपने जीवन में शामिल कीजिए। किसी एक पद्धति से, किसी एक विधि से जुड़ जाइए और योग से जुड़ने का अर्थ ही है आध्यात्मिक हो जाना। आपको अपने जीवन को ऊंचा उठाने का पूरा अधिकार है और इस अधिकार का प्रयोग कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।